क्लास थर्ड आज हम पढ़ने जा रहे हैं ईवीएस में chapter number seven saying without speaking बिना कुछ कहे कहना। Dumb charades let us play a game अब हम एक गेम खेलेंगे। In this game everyone has to let others know what they want to tell without speaking इसमें हर किसी को जानना है कि सामने वाला बिना कहे क्या कहना चाह रहा है। Divide yourself into groups of seven इसमें क्या करना है? डिवाइड्स करना है अपने आप को सेवन ग्रुप्स में। Your teacher will give each group a piece of a paper with the situation written on it. इसमें आपके जो टीचर हैं वो आपको एक पीस ऑफ पेपर देंगे और उसमें सिचुएशन राइट करेंगे। कोई सी भी सिचुएशन राइट कर सकते हैं। Each group will read what is written on the paper and prepare a silent act. इसमें हर किसी को क्या करना है, जो लिखा हुआ है, जो सिचुएशन लिखी हुई है, इसको एक एक्ट करना है, साइलेंट एक्ट के थ्रू बताना है। Keep in mind that you can not speak. आपने अपने माइंड में ये बात भी रखनी है कि आपने कहना नहीं है। You can express through your face and body action. आपको क्या करना है, अपने फेस के और बॉडी के एक्शन के थ्रू एक्सप्रेस करना है। When all the groups are ready with their act, they have to perform one by one in the front of other groups. जब ये ग्रुप रेडी हो जाएंगे तो एक वन बाय वन क्या करना है, एक ग्रुप ने दूसरे ग्रुप के सामने परफॉर्म करना है। The other will have to guess what is being act out. जो सामने वाले ग्रुप है उसने क्या करना है, गैस करना है कि वो क्या कहना चाह रहा है। अब इसमें क्वेश्चन है, how did you like this game, क्या आपको ये गेम पसंद आया? तो आपने जो आपको पसंद आया तो यस, नहीं है तो no. Did you find it difficult to act without speaking, क्या आपको इसमें कुछ डिफ़िकल्टीज आई, बिना कहे कुछ कहे आपको जो एक्ट करने में क्या प्रॉब्लम आई? तो अगर आपको आई है तो यस, अगर नहीं आई है तो no. Look at the picture given on the next page. The children in the picture are talking to each other action. अब हम नेक्स्ट पेज में देखेंगे कि कुछ जो चिल्ड्रन है वो एक दूसरे से एक्शन के थ्रू टॉक कर रहे हैं। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, have you ever seen anyone talking through action, क्या आपने कभी एक दूसरे को एक्शन के थ्रू बात करते हुए देखा है? When do people need to talk like this, कब किसी इंसान को ये ज़रूरत होती है इस टाइप से बात करने की? अब आपके नेक्स्ट पेज में जैसे हमने पीछे पढ़ा था कि ये जो टू चिल्ड्रन हैं ये आपस में किस तरीके से बात कर रहे हैं, एक्शन के थ्रू बात कर रहे हैं। Okay, most of us can hear and speak, but there are some people who can't, who can neither hear और स्पीक। मोस्ट ऑफ जो हम लोग होते हैं, हम लोगों में से हर कोई सुन भी सकता है और बोल भी सकता है, बट कुछ पीपल होते हैं बेटा जो ना ही सुन सकते हैं और ना ही बोल सकते हैं। This people talk through action. ये लोग किसके थ्रू बोलते हैं? एक्शन के थ्रू बोलते हैं। They understand what the other person is saying by studying their lip movement. और वो ये जानने की कोशिश करते हैं, वो एक दूसरे को समझते हैं कि सामने जो पर्सन बोल रहा है तो वो किसके थ्रू बोल रहे हैं, जो उसके लिप मूवमेंट हो रहे हैं तो उसके थ्रू वो जानने की कोशिश।